वेलकम टू लर्नभी आई एम शिवानी जाहान इस वीडियो में हम देखेंगे क्लास थर्ड इंग्लेश की बुककर चाप्रो 6 की पोयम जो है ट्रेंस उसके NCRT सल्यूशनस हम देखने वाले हैं तो अगर आप चैनल पर नए हैं तो जरुब जान को सब्सक्राइब करें इसी तरीके की विडियोश डेली देखने के लिए वेर टू दे ट्रेंस रण ट्रेंस कहा पर चलती है ट्रेंस रन ओवर मॉंंटेन्स प्लेंस आν रिवर्स तो भो बहुंटेन हो रिवर हो पलेन हो बहर कहीं से जो है, ट्रेंग को निकल जाती है. What are the precious loads that they carry? तो precious होता है कीमती, तो कीमती भार ट्रेंग क्या ले करके जाती है, तो देंगे इंपोर्टन पेपर, लगिज, गोल्ड, सिल्वर, etc. विच अर वेरी ब्रेशेस, तो भाई समान कुछ बहुती महत्वपुन दस्तावेश होते हैं, गोल्ड होता है, सिल्वर होता है तो यह सब बहुती कीमती होते हैं Where do the trains run? Trains कहाँ पर चलती है? Trains run after, sorry, when do trains run? Trains कप चलती है? Trains run after carrying passenger, mail and precious load तो जब उसमें पैसिंजर यातरी बाट जाते हैं, मेल्स जो समान जाना होता है, वो मतलब रखा जाता है, और कीम्ती समान रखा जाता है, उसके बाद ट्रेन चल पड़ती है What is the dusk and dawn? तो dusk होता है, the darker stage of twilight, dawn होता है, break of day, मतलब जो सुभह का daylight, रॉशनी वाला समय होता है, उसको dawn कहते हैं, और dusk होता है, जो मतलब रात का समय अधेरी वाला Do you enjoy train rides? तो yes, I enjoy train rides very much Next question है, if you had to travel over a long distance, how would you like to go and why? अगर आपको लंबी आतरा तै करनी है, तो आप किससे जाना चाहेंगे और क्यों? तो answer है, I would like to go by train This is because it is comfortable means of transport मैं train से जाना पसंद करोगी, क्योंकि ये काफी ज़दा comfortable है, अराम दायक transport का, मीनिंग है, अब हम चल सकते हैं, लेट सकते हैं It has sleeping arrangements and toilet facilities that are essential for traveling over a long distance तो आप सो सकते हो, और इसमें अराम से इदर भूम भी सकते हो, और toilet facilities भी train में होते हैं, तो इसलें long distance के लिए बहुत अच्छे होती है Question 7 है, If you had to spend a night in a train, what you need to take with you, draw and name the things you would need in this suitcase तो आप ट्रेन में अगर एक रात पूरी आपको बतानी है, तो आपको किस-किस चीज की ज़रूरत पढ़ेगी है, तो खाने की आपको ज़रूरत पढ़ती है Bedsheet की पिछाने के लिए, ओनने के लिए, चद्दर, पिलो तक या क्योंकि आप पूरे दिन ट्रावल कर रहे हैं, तो अगले दिन टूट्ब्रश की भी ज़रूरत पढ़ जाएगी फिर उसके बाद टंग-क्लीनर है, यह सब चीज हो कि आपको ज़रूरत पढ़ सकती है Describe an interesting train or bus journey you have taken or would like to take तो एक interesting अच्छी सी bus journey को, train journey को describe कीजिए, जो आपने मतलब देखी है तो write 4 sentences, 4 sentences अपने journey के बारे में लिखिए और इन सब से आपको help लेनी है काफी सारे many people, crowded tea stores, बहुत सारे लोग वहाँ पर थे tea store लेनी की चाय के जो जहाँ पर लोग चाय पी रहे थे, वो काफी ज़दा, crowded थे पहुसर लोग चाय पी रहे थे इन सब शब्दों का इससमाल करके हम लोग को sentence बनाना है तो देखो answer है, I went to railway station with my father to go to hill station मैं अपने father के साथ railway station गई, क्योंकि मुझको hill station पर जाना था, मताब पहाडो वाली area में जाना था My father took the tickets from the ticket window, मेरे father ने ticket window से ticket लिया From the window, I saw hills, big and small trees and river तो जब मैं train में बाट गई तो फिर उसके बाद मैंने देखा पहाड, छोड़ चोटीन ना दिया, पेड I also saw crowded tea stalls and many people on the stations, तो अलग लग stations आ रहे थे, जब train चल रही थी, तो लोग जो है, चाय के strollों पे बहुत जादा भील लगा कर खड़े के, crowded होता है, भीट भाड़ वाला The trains whizzled loudly if someone comes in between the tracks, अगर track के पास को यगर आ जाता है, तो train बहुत ही थे, सीटी बजाने लगती है Sort out these different means of transport into correct groups, तो ये जो है, इनको groups में करना है, तो land, air और water, तीन फागों में हमने means of transport को divide कर दे है, land यानि के जमीन वाला तो जमीन वाला कौन-कौन सा होता है, बस, car, train, bicycle, truck, ये जमीन के transport है, mode of transport, हावा वाला, aeroplane और helicopter, पानी वाला, ship, boat, steamer और याच, ये हमने यहां से जो है, डिवाइब करती है Different means of transport होते हैं, land, air और water, sentences को हमें complete करना है, give me some dash to eat, give me some food to eat, play with me, Swim across the river, तो मतलब give me some food to eat, मुझे खाने के लिए कुछ खाना दो, मेरे साथ खेलो, play with me, swim across the river, river को तैर दो, swim होता है तैर ना Let's get on the train, train पर चलो आउट, चलो जाते है, say aloud, ये जो शब्द है, इनको आपको तेजी से पढ़ना है, तो क्या-क्या है, देखिए, mail, mail होता है, जो समान आता है ना, उसको हम mail बोलते है, जैसे कि हमारे गर पे, letters फगर आते हैं, fail मतलब असफल हो जाना, dawn, अभी हमने देखा लोगों ने देखे solutions, NCRTK, पोफिली वीडियो आपको पसंद आया होगा, अच्छा लगाए है तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब और शेयर करें, thank you